नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sunil Autocar में। सो आज हम लोग बात करने वाले मारुति सेलेरियो के बारे में। एंड ये आप इसका देख रहे हैं second base V X I variant, जिसको आज हम लोग डिटेल में कवर करेंगे। एंड यहाँ पे फ्रंट प्रोफाइल की अगर बात की जाए 2021 में जो इसका थर्ड जनरेशन आया तो यहाँ पे काफी वैसे इसके लुक्स इनहेंस किए गए हैं। एंड इसी के साथ फीचर्स वगैरह भी यहाँ पे एड ऑन किए जाते हैं। जैसे कि आप इसके टॉप एंड मॉडल में जाते हैं तो वहाँ पे आपको start stop button, keyless entry वगैरह, एलॉयस वगैरह काफ़ी कुछ एड ऑन आपको देखने को मिल जाएंगी। एंड यहाँ पे Mileage वगैरह काफ़ी अच्छा आपको इसमें मिल जाता है समथिंग ट्वेंटी फोर के एम पी एल का। एंड सी एन जी में जाते हैं तो वहाँ पे आपको थर्टी फाइव तक समथिंग आपको Mileage ऑफर किया जाता है। तो आज इसी को हम लोग डिटेल में कवर करेंगे, देखेंगे क्या कुछ इसकी प्राइसिंग रखी गई है एंड क्या कुछ आपको इसमें फीचर्स मिलते हैं, कितने वेरिएंट्स आते हैं। तो वेरिएंट्स की बात करें तो यहाँ पे टोटल चार वेरिएंट्स आपको मिलते हैं, जिसमें आप इसका VXi देख रहे हैं एंड इसका base L X I and Z X I, Z X I plus इसका टॉप एंड मॉडल मिल जाता है। एंड नॉर्मल से की दी जाएगी इस वेरिएंट के साथ, कोई सेंट्रल लॉकिंग की आपको नहीं मिलती है, I mean remote की। तो आइए चलते हैं कार के फ्रंट प्रोफाइल की तरफ, फिर बात करेंगे इसके इंटीरियर के बारे में, then बात करेंगे इसके प्राइसिंग एंड फीचर्स के बारे में। तो फ्रंट ग्रिल में यहाँ पे आपको सुजुकी का लोगो, ब्लैक फिनिश में ग्रिल एंड उसी में आपको क्रोम इंसर्ट दिया गया है जो स्माइली से लग रहा है। एंड हेडलैम्प यूनिट की तरफ आते हैं तो यहाँ पे आपको नॉर्मल से हैलोजन हेडलैम्प्स एंड उसी में देखते हैं तो आपको इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट प्रोवाइड की गई है। Then नीचे इस VXi variant में आपको फॉग लैम्प की हाउसिंग मिलती है, चाहे तो आप बाद में यहाँ पे लगवा सकते हैं। एंड यहाँ पे देखते हैं तो टोइंग का ऑप्शन इसके फ्रंट बम्पर में। Then जब आते हैं लोअर ग्रिल की तरफ तो पूरी ब्लैकआउट आपको देगी ब्लैक कलर की इसकी रेडिएटर ग्रिल। एंड नीचे आते हैं तो इस तरह पूरा इंजन एंड सस्पेंशन का सेटअप। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करें तो 170 मिलीमीटर का आपको यहाँ पे इसका ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर किया जाता है। सो फ्रंट प्रोफाइल पहले से काफ़ी बढ़िया से हो चुकी है इस न्यू सेलेरियो की। एंड इसके बाद जब आते हैं यहाँ पे तो यहाँ पे देखेंगे इसके वाइपर एंड वॉशर की प्लेसमेंट यहाँ पे प्रोवाइड की गई है। एंड इस तरह कुछ प्लेन रूफ, पावर एंटीना सभी चलते कार के साइड प्रोफाइल की तरफ। तो यहाँ पे इस तरह कुछ आपको साइड लुक्स मिल जाते हैं इस Celerio 2021 के। एंड इसी के साथ बात करेगा इसकी वारंटी के बारे में तो मारुति आपको इसमें दो साल चालीस हज़ार किलोमीटर की वारंटी प्रोवाइड कराते हैं इस कार में, जिसको आप एक्सटेंड करा सकते हैं आगे भी। एंड अगर इसके हम लोग डायमेंशन की बात कर लें तो आपको छत्तीस सौ पंचानवे मिलीमीटर की इसकी लेंथ एंड सोलह सौ पचपन एम एम की विड्थ एंड पंद्रह सौ पचपन एम एम की हाइट मिल जाती है इस कार की। एंड इसी के साथ ये भाई Mileage King है Hatchback मारुति की, because यहाँ पे वैगनार ऑल्टो वगैरह से काफ़ी ज़्यादा आपको Mileage मिल जाता है। वहाँ पे आपको बाईस का कंपनी क्लेम करती है, बट यहाँ पे आपको चौबीस का क्लेम Mileage किया जाता है इस कार में। एंड लुक्स भी पहले से काफ़ी बेटर हो चुके हैं। एंड इसके साथ फीचर्स वगैरह भी एड ऑन किए जा चुके हैं। इसका टॉप एंड मॉडल में काफ़ी ज़्यादा और फीचर्स मिल जाते हैं। और यहाँ पे देखेंगे तो चौदह इंच के स्टील रिम्स मिलते हैं, व्हील कवर्स में सुजुकी की ब्रांडिंग, फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं, रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स ऑफर किए जाएंगे। टायर सेक्शन यहाँ पे देख सकते हैं, टायर प्रोफाइल एक सौ पैंसठ बटे सत्तर आर फोर्टीन इंचेस के रेडियल के टायर, इतना कुछ यहाँ पे ट्रेवल। सो इसके बाद फेंडर पे आते हैं तो यहाँ पे इंडिकेटर्स आपको VXi variant में फेंडर पे इंडिकेटर्स मिलेंगे। एंड ओ आर बी एम पूरा बॉडी कलर दिया गया है एंड ये मैनुअली फोल्डेबल रहेगा and electric adjustable. A pillar भी body colour same and door handles भी सारे सेम आपको उसी तरह देखने को मिल जाते हैं। सो, एक बार आपको दिखाते हैं इसका पूरा फ्रंट डैशबोर्ड वगैरह। तो इस तरह पूरा ब्लैक कलर का दिया गया है एंड इसमें आपको सिल्वर इंसर्ट भी ऑफर किया जाता है, तो देखने में काफ़ी बढ़िया सा लगेगा। और यहाँ पे जब आते हैं इसका fuel cap thirty two litre fuel tank capacity मिल जाएगी, बत्तीस लीटर। यहाँ पे इसका रियर व्हील जो ड्रम ब्रेक के साथ आपको देखने को मिलता है। एंड अगर इसके हम लोग व्हील बेस की बात करें तो चौबीस सौ पैंतीस मिलीमीटर का व्हील बेस मिल जाता है इस कार का। एंड अभी बात कर ले अगर इसके कलर ऑप्शंस की तो ये आप इसका देख रहे हैं काफ़ी बड़ा सा ग्रे कलर एंड इसके अलावा आपको blue, white, red, silver, brown जैसे टोटल फाइव कलर ऑप्शंस और दिए जाते हैं इस कार में।
और अब बात करें अगर इस कार के हम लोग कॉम्पिटिटर के बारे में, तो इसका कंपटीशन टाटा टियागो जैसी कारों से होता है। तो यहाँ पे क्या है भाई, Mileage आपको एक नंबर का मिल जाता है जो आपको उन कार्स में देखने को नहीं मिलेगा। And Maruti WagonR and Alto वगैरह से ऊपर का सेगमेंट है ये। एंड इसके ऊपर अगर आप सेगमेंट में जाते हैं तो आपको मारुति इग्निस वगैरह देखने को मिल जाएगी। एंड इसकी प्राइस रेंज स्टार्ट हो जाती है पाँच लाख पच्चीस हज़ार से ex showroom and top end model जाता है सात लाख तक एक्स शोरूम। एंड अभी बात करें अगर इसके हम लोग इंजन स्पेक की, तो ये आप इसका देख रहे हैं one litre three cylinder petrol engine, जिसमें आपको सिक्सटी सिक्स बी एच पी की power and eighty nine newton metre का टॉर्क मिल जाता है, समथिंग पच्चीस का Mileage. एंड सीएनजी में तो वो भाई जाहिर सी बात है आपको मिलेगा वहाँ पे छप्पन बी एच पी के power and eighty two newton metre का टॉर्क मिल जाता है, समथिंग पैंतीस का Mileage. सभी चलते इसके बैक प्रोफाइल में, तो यहाँ पर ओवरऑल आप इसके बैक प्रोफाइल देख पा रहे हैं। सेंटर में आपको सुजुकी का लोगो दिया गया है। नीचे आते हैं तो इसका बूट ओपनर वाला पूरा हैंडल जो भी बोल लीजिए इसको, एंड यहाँ पे सेलेरियो की बैजिंग, और ये इसकी बैकलाइट्स जो हाइलोजन में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, पूरी ड्रॉप टाइप की बनाई गई है, इसका जो सेफ डिज़ाइन है। एंड यहाँ पे कोई भी आपको रियर वाइपर डिफॉगर वगैरह नहीं मिलता है इस वेरिएंट के साथ। ऊपर यहाँ पे high mount stop lamp, plain roof and special thanks Vanam Motors, इनकी सारी कॉन्टैक्ट डिटेल आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एंड डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। सो अगर कोई भी मारुति की कार लेनी तो आप इन नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और बम्पर की तरफ जब आते हैं तो यहाँ पे देखेंगे रिफ्लेक्टर एंड यहीं पे आपको पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। सो आपको यहाँ पे पार्किंग सेंसर प्लस रिफ्लेक्टर एक ही जगह प्लेसमेंट की गई है। एंड इस तरह नीचे का पूरा इसका रियर सस्पेंशन सेटअप, और यहाँ पे देखेंगे तो इसका एग्जॉस्ट पाइप, टोन हुक वगैरह यहाँ नीचे प्रोवाइड किया जाता है। सो बैक प्रोफाइल भी काफ़ी बढ़िया सी लग रही है देखने में। तो अभी चलते हैं बूट स्पेस की तरफ। सो ये भाई काफ़ी बढ़िया सी Hatchback फाइव सीटर का पूरा केबिन। एंड यहाँ पे इस वेरिएंट में देखेंगे तो आपको पार्सल ट्रे वगैरह मिल जाती है। तो इसको चाहे तो आप हटा भी सकते हैं। बूट स्पेस वही आपको तीन सौ तेरह लीटर का आपको यहाँ पे इसमें ऑफर किया जाएगा। सीट फोल्ड कर देंगे तो और ज़्यादा आपको बूट स्पेस मिल जाएगा। तो यहाँ से कुछ आप अपनी सीट फोल्ड कर सकते हैं अगर करना चाहें तो। और अगर इसके स्पेयर व्हील की बात की जाए तो यहाँ पे नीचे आपको स्टील रिम वही स्पेयर व्हील इसका रखा हुआ मिल जाएगा विद टूल किट। सो इस सेगमेंट के हिसाब से बूट स्पेस ठीक ठाक है। अगर सीएनजी वाला वेरिएंट लेते हैं तो जाहिर सी बात आपको बूट स्पेस नहीं मिलेगा, वहाँ पे भाई टैंक वगैरह लगा हुआ होगा। तो यही है प्रॉपर इसके सेलेरियो की बैक प्रोफाइल जो आप देख रहे थे। एंड ग्रे कलर भी काफ़ी अच्छा सा लग रहा है। अगर आपको वाइट पसंद हो तो वाइट ले सकते हैं, ब्लू का भी ऑप्शन दिया जाएगा इस कार में। एंड अभी चलेंगे कार के इंटीरियर में, तो वहाँ पे देखेंगे क्या कुछ दिया गया है। एंड वेरिएंट्स तो भाई वही आपको चार मिलने वाले हैं। एंड फर्स्ट टाइम इसको दो हज़ार आठ में लॉन्च किया गया था एंड ये दो हज़ार इक्कीस का थर्ड जनरेशन देख रहे हैं सेलेरियो का। तो मैनुअल की आपको यहाँ पे मिलने वाली, सेंटर लॉकिंग की आई मीन रिमोट की नहीं दी जाती, तो इसी तरह कुछ लॉक अनलॉक आपको करना पड़ेगा। और ये इसका पूरा डोर पैनल जो इस तरह दिखने वाला है, फ्रंट डैशबोर्ड पूरा इसका। यहाँ पे देखेंगे डोर ओपनर सिल्वर फिनिश में दिया गया है, नीचे बॉटल होल्डर, स्पीकर्स वगैरह तो भाई आपको नहीं मिलने वाले हैं because audio system ही नहीं है इसमें। सीट्स की बात करें तो फैब्रिक की आपको यहाँ पे दी जाएंगी। एंड यहाँ पे सिर्फ आपको सीट रिक्लाइन का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे फ्यूल लिड ओपनर, सारे पैडल्स, तो यहाँ से आप इसका बोनेट खोल पाएंगे। यहाँ पे हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स, ये इसका आइडियल स्टार्ट स्टॉप का बटन आपको ऑफर किया जाता है एंड इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल ओ के कंट्रोल। सो अभी हम लोग बैठते हैं अंदर, तो उससे पहले लगाएंगे इसकी की, फिर देखेंगे इसके फ्रंट डैशबोर्ड वगैरह और क्या कुछ दिया गया है। इवेंट्स आप देख सकते हैं सिल्वर इंसर्ट इंसर्ट के साथ आपको दिए गए हैं।
डोर को करते हैं बंद। सो, ये है इसका पूरा स्टीयरिंग की पहले करते हैं अनबॉक्सिंग। तो भाई ड्यू टू कोविड की वजह से पहना के रखा गया है। एंड फ्रंट डैशबोर्ड इसका देख सकते हो कुछ इस तरह दिखेगा। सो ऑन करते हैं इसके इग्निशन को, तो यहाँ पे अनलॉक इसका पूरा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑफर किया जाता है जिसमें काफ़ी सारी चेकलाइट्स मिल जाएंगी। स्टीयरिंग व्हील तो पूरा रैप वगैरह नहीं रहने वाला है, प्लेन सा स्टीयरिंग व्हील आपको मिलेगा। एंड फ्रंट डैशबोर्ड में आपको ऑडियो सिस्टम वगैरह नहीं देखने को मिलेगा, तो ये सब अभी डिटेल में कवर करते हैं। तो पहले आते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ। तो यहाँ पे देखेंगे आपको सिर्फ स्पीडोमीटर दिया गया है, कोई आपको टैकोमीटर वगैरह नहीं मिलेगा। एंड ट्रिप वगैरह, एवरेज Mileage जो भी आपको चेक करना, ऑडियोमीटर वगैरह, तो यहाँ से आपको जिस तरह चेक कर पाएंगे। जो छोटी सी स्क्रीन मिल रही है उसमें फ्यूल गेज वगैरह भी दिया गया है। Then steering में आता है तो यहाँ पे आपको सुजुकी का लोगो, यहाँ पे वाइपर्स के कंट्रोल, इधर हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स, ये नॉर्मल सा इसका स्टीयरिंग। बाद में चाहते हो आप यहाँ पे रैप वगैरह करा सकते हैं, एडजस्टमेंट का कोई आपको यहाँ पे ऑप्शन इसका नहीं मिलेगा। सो, इसके बाद जब आते हैं फ्रंट डैशबोर्ड की तरफ तो इस तरह कुछ दिखेगा पूरा। एंड सेंटर कंसोल में चलते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ऑडियो सिस्टम इसमें इंस्टॉल कराना पड़ेगा। जो आप टच वाला भी लगवा सकते हैं, टू जो भी आपको पसंद हो वो आप यहाँ पे लगवाइए, बढ़िया। फिर गाने वगैरह सुनिए, स्पीकर्स वगैरह भी इंस्टॉल कराने पड़ेंगे। यहाँ पे आते हैं तो हैजल लाइट का स्विच, फ्रंट के दोनों पावर विंडो के कंट्रोल्स आपको यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ पे इधर चाइल्ड लॉक, तो ऑल फोर पावर विंडो के कंट्रोल्स मिलते हैं, दो पीछे मिलेंगे, अभी आगे बताएंगे। एंड इसी के साथ यहाँ पे ये सेंटर लॉकिंग जो आपको दी जाती है उसके स्विच यहाँ पे मिल जाते हैं लॉक ऑन लॉक के। और सेंटर कंसोल में यहाँ पे जो सिल्वर इंसर्ट, इसकी वजह से और ज़्यादा इसके लुक्स इनहेंस हो जाते हैं। एसी वेंट्स के डिज़ाइन कुछ इस तरह देखने को मिलेंगे, बीच वाले दोनों ये। Then आते नीचे तो यहाँ पे आपको मैनुअल एसी के सारे कंट्रोल्स, और यहाँ पे देखेंगे तो बारह वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट, ये डमी दिया गया है। एंड यहाँ पे दो ग्लास होल्डर्स, और ये इसका five speed manual gear box and automatic का भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे हैंड ब्रेक, ये है पीछे वाले दोनों पावर विंडो के कंट्रोल्स जो यहाँ पे दिए गए हैं। एंड इस तरह पूरा इसका डोर पैनल और दो एयरबैग आपको मिल जाते हैं इस कार में। एंड इस तरह पूरा फ्रंट डैशबोर्ड और ग्लव बॉक्स में इतना कुछ स्पेस, यहाँ पे कुछ कर्व। ऊपर आते तो ये एडजस्टेबल इसका I R V M and यहाँ पे टिकट होल्डर मिलता है आपको इसके सनवाइज़र में। Then यहाँ पे रूफ लाइट, यहाँ पे देखेंगे वैनिटी मिरर, इसका हैंडल। सो, अगर आपको यहाँ पे audio system and remote key वगैरह चाहिए तो आप इसका जेड एक्स आई वेरिएंट में जाइए, वहाँ पे आपको दी जाती है। बट इसके वी एक्स आई में सब नहीं मिलता है। वैगनार में आपको यहाँ पे ऑडियो सिस्टम सेंटर लॉकिंग की, आई मीन रिमोट की वगैरह देखने को मिल जाएगी। सो अभी चलते हैं कार के बाहर, आई मीन सेकंड वाली रो पे, तो वहाँ पे देखते हैं क्या कुछ दिया गया है। फिर बात करेंगे इसके प्राइसिंग के बारे में, फीचर्स के बारे में, क्या कुछ आपको इस वी एक्स आई वेरियंट के साथ ऑफर किया जाता है। पिलर तो पूरा body coloured and door handles भी। सो आइए चलते इसके सेकंड वाले सीट पे। एंड ये इसका पूरा डोर पैनल, वही ब्लैक कलर का, नीचे बॉटल होल्डर, यहाँ पे इसका डोर ओपनर एंड ये इसका पूरा लेआउट, फैब्रिक की सारी सीट्स रहेंगी। एंड इस तरह पूरा व्यू दिखेगा आपको इसके फ्रंट डैशबोर्ड का।
एंड यहाँ पे दोनों फ्रंट सॉरी रियर वाले पावर विंडो के कंट्रोल्स जो फ्रंट से भी ऑपरेट हो सकते हैं, पीछे से भी। एंड यहाँ पे इसका लेग रूम थाई सपोर्ट आप देख पा रहे होंगे, तो ठीक ठाक है इस सेगमेंट के हिसाब से। एंड यहाँ पे देखेंगे इतना कुछ स्पेस, डोर, पीछे पार्सल ट्रे, यहाँ पे कोई भी छोटा मोटा सामान रख सकते हैं। फिक्स हेडरेस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सो यही है इसका केबिन सेलेरियो का। यहाँ पे इसकी रूफ लाइट को कर देते हैं ऑफ। सो यही है इसका पूरा केबिन, जहाँ पे स्पेस तो आपको ठीक ठाक मिल जाता है। वैगनार से तो भाई बुरा नहीं है, उससे बेटर ही है बिकॉज उससे ऊपर का सेगमेंट है ये सेलेरियो। सो अभी इसको डोर को करते हैं बंद, फिर बात करेंगे इसके प्राइसिंग के बारे में, फीचर्स के बारे में। सो यहाँ पे प्राइस रेंज इसकी पाँच लाख पच्चीस हज़ार से एक्स शोरूम इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट हो जाता है। एंड ये जो आप इसका V X I petrol variant देख रहे हैं, ये आपको पाँच लाख चौहत्तर हज़ार एक्स शोरूम एंड छः लाख चौंसठ हज़ार के आसपास पड़ता है ऑन रोड लखनऊ। यहीं पर अगर आप इसका V X I C N G variant लेते हैं तो आपको छः लाख उनहत्तर हज़ार एक्स शोरूम एंड सात लाख पैंसठ हज़ार के आसपास पड़ेगा on road Lucknow. So price थोड़ा बहुत डिफरेंट हो सकता है स्टेट वाइज ऊपर नीचे थोड़ा बहुत। एंड इसी के साथ यहाँ पे Mileage तो आपको अच्छा खासा मिल ही जा रहा है। तो भाई Mileage अगर आपको चाहिए किसी कार में, आई मीन Hatchback अगर आप लेना चाहते हो तो काफ़ी बेस्ट ऑप्शन आपको मिल जाता है मारुति सेलेरियो का। एंड इसी के साथ अगर इसके हम लोग सेफ्टी फीचर्स की बात कर लें तो आपको इसमें A B S with E B D, dual airbag, central locking, child safety lock, seat belt warning, speed alert system and engine immobiliser, crash sensor, reverse parking sensor जैसे काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं इस मारुति सेलेरियो के साथ। एंड यहाँ पे ऑटोमेटिक भी ट्रांसमिशन आपको दिया जाता है, मैनुअल का भी ऑप्शन मिल जाता है, सीएनजी का भी ऑप्शन दिया जाता है, तो आप कम खर्चे में भी इससे ट्रैवल कर पाएंगे। सो यहाँ पे पहले से यहाँ पे भाई आपको फीचर्स भी ज़्यादा मिल जाएंगे टॉप एंड मॉडल में, अलॉयस एंड इसके अलावा आपको यहाँ पे keyless entry, start stop button, तो फीचर्स भी आपको देखा जाए ओवरऑल ठीक ठाक दिए जाते हैं। सो यही था आज का हमारा वीडियो मारुति सेलेरियो के VXi variant का। सो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं सुनील फिर मिलता हूँ आपको अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।